हेलो, कनीज़ास रेसिपी में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं chocolate lava modak. Ganesh ji विराजमान हो चुके हैं तो इस स्पेशल अवसर पे आज हम कुछ अलग बनाने वाले हैं। बिल्कुल इसी तरीके से लावा मोदक बनाएँगे हम। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक बर्तन में मैंने पानी रख लिया था उबलने के लिए, उसके ऊपर छन्नी और उसके ऊपर एक छोटे कटोरी में आधा कटोरी कुकिंग चॉकलेट लिया है। ये आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। बस इसे मेल्ट करना है, ये दो तीन मिनट में मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। चॉकलेट मेल्ट होना स्टार्ट होते ही गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करना है, वरना चॉकलेट जल जाएगी। और इसे चम्मच से बीच-बीच में चलाते रहना है। तो देखिए चॉकलेट अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। एक मोदक का सेट ले लीजिए, उसमें अब चॉकलेट भरना है। मोदक सेट फुल होने तक मेल्टेड चॉकलेट भरनी है और चॉकलेट भरने के बाद इसे हिलाना है ताकि मोदक सेट पे जो डिज़ाइन है वहाँ तक हमारी चॉकलेट अच्छे से जाकर चिपक जाए। और बस दो तीन मिनट में इसे फिर से इसमें की चॉकलेट निकाल लेनी है। पूरी चॉकलेट नहीं निकालनी है, बस खुद से जितनी झटकने से निकल रही है उतनी। और इसे 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रखना है। एक कटोरी में मैंने इस तरीके से रखा है और मैंने सारे मोदक सेट भर लिए हैं। इतनी चॉकलेट बच चुकी है जो हमें आगे काम आने, काम आएगी। अब हम लावा बनाने वाले हैं। तो मैंने फिर से पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। कुकिंग चॉकलेट आधा कटोरी ली है। इसमें आप दो चम्मच दूध या दो चम्मच व्हिपिंग क्रीम डाल सकते हैं, रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। और दो चम्मच न्यूट्रल जेल ऐड करना है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके मेल्ट कर लीजिए। ये बिल्कुल थोड़ी ही देर में मेल्ट हो जाएगा। देखिए कितनी अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है। बस इसे अब ठंडा करने के लिए रख दीजिए। ठंडा होने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी चेंज हो जाएगी, मतलब ये थोड़ा थिक हो जाएगा। और हमारे मोदक के सेट भी अच्छे से सेट हो चुके होंगे। तो चलिए अभी नेक्स्ट स्टेप करते हैं।
तो अब क्या करेंगे, हमने ये जो चॉकलेट गनाज बनाया है वो मोदक के सेट में अच्छे से ऐड कर लेते हैं। पूरा फुल नहीं भरना है। सभी मोदक सेट में मैं ये लावा चॉकलेट डाल रही हूँ। हमें पूरा फुल नहीं भरना है, आधे से थोड़ा ज़्यादा भरना है। हमारी जो बची हुई चॉकलेट थी वो भी मैंने मेल्ट करने के लिए रख दी है। मोदक को पैक करने वाले हैं। अगर चॉकलेट ज़्यादा गर्म ना हो तो हाथ से इसे पैक करें, वरना चम्मच की सहायता से आपको पैक करना है। इसे अच्छी तरीके से पैक कर ले ताकि लावा इसमें से ड्रॉप ना हो। और 10 मिनट के लिए, 10-15 मिनट के लिए आप इसे फ्रीजर में सेट होने के लिए रख दीजिए। 15-20 मिनट के बाद हमारे मोदक बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुए हैं। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। और ऐसे मोदक आप गणपति बाप्पा को चढ़ा दोगे तो बाप्पा आप पर बेशक खुश होना ही है। इसे कट करके भी दिखाएँगे। देखिए कितने अच्छी तरीके से लावा उसमें से मेल्ट हो रहा है। तो प्लीज़ इस रेसिपी को आप ट्राई करें, गणपति बाप्पा को चढ़ाएँ, अपना अनुभव कनीज़ास रेसिपी पे शेयर करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.